एसिड और बेसिस पढ़ने के बाद आगे का जो टॉपिक है वो है आपके सामने, जो कि है what do all acids and bases have in common. Acid और बेसिस में सभी जितने भी एसिड हैं और जितने भी बेस हैं उन सब में क्या चीज़ कॉमन होती है, ये है टॉपिक। तो हमने पढ़ा था कि जितने भी एसिड्स हैं, जितने भी एसिड्स हैं वो क्या करते हैं, वो वाटर में डिसॉल्व किए जाने पर हाइड्रोजन आयन देते हैं। चाहे वो कोई भी एसिड हो, चाहे वो एच सी एल हो, तो वो क्या करेगा, वो भी हाइड्रोजन आयन देगा, साथ में क्लोराइड आयन निकलेंगे उसके। H two S O four हो तब भी क्या होगा, तब भी हाइड्रोजन आयन निकलेंगे, साथ में सल्फेट आयन निकलेंगे। तो कोई भी एसिड हो उसकी प्रॉपर्टी जो होती है हाइड्रोजन की वजह से होती है, हाइड्रोजन आयन की वजह से होगी। तो हाइड्रोजन आयन की वजह से जब प्रॉपर्टी है तो इसका मतलब क्या हुआ कि एसिडिक करेक्टर हाइड्रोजन आयन की वजह से है, तो जितने भी एसिड होंगे उसमें हाइड्रोजन आयन कॉमन होगा। तो पानी में घोले जाने पर ही ये एसिड करेक्टर शो करते हैं। जो भी सब्सटेंस होगा, एसिड अगर है तो वो पानी में घोले जाने पर ही एसिडिक करेक्टर अपना शो करता है, क्योंकि पानी में घोले जाने पर ही वो एसिड जो है हाइड्रोजन आयन देता है। तो अगर हम कह सकते हैं कि जितने भी एसिड हैं वो उनका जो कॉमन करेक्टर हुआ वो हुआ उनका हाइड्रोजन आयन। तो जितने भी एसिड हैं पानी में घोले जाने पर हाइड्रोजन आयन देते हैं। ऐसे ही जो बेस होते हैं, जितने भी बेस होते हैं वो पानी में डिसॉल्व किए जाने पर क्या करते हैं, वो हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं, ओ एच आयन देते हैं। जैसे एन ए ओ एच है, तो ये, ये पानी में जब इनको डिसॉल्व करते हैं तो ये सोडियम आयन और हाइड्रोक्साइड आयन, ठीक है। ऐसे ही कोई और है, मान लीजिए के ओ एच है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जो कि एक बेस है, तो पोटेशियम आयन और हाइड्रोक्साइड आयन। तो जितने भी बेस होंगे वो, चाहे वो वीक एस बेस हो, स्ट्रॉन्ग बेस हो, वो सब ओ एच आयन देंगे, चाहे ज़्यादा दे पानी में या कम दे, यानी कि कम्प्लीटली आयनाइज्ड हो या पार्शली आयनाइज्ड हो, तो वो बेस होंगे। तो बेस की प्रॉपर्टी क्या है कि पानी में घोले जाने पर ओ एच आयन दे, यानी कि basic property hydroxide ion O H ion की वजह से है, और एसिडिक जो करेक्टर है सब्सटेंस का वो उसके हाइड्रोजन आयन की वजह से है। इसलिए आप जितने भी एसिड देखेंगे वहाँ पे हाइड्रोजन जरूर होगा और वो पानी में घोले जाने पर हाइड्रोजन आयन देगा। ऐसे ही बेस में ओ एच होना ज़रूरी है। जब ओ एच, जितने भी बेस है उसमें ओ एच होंगे, और जब ओ एच होंगे तो पानी में घोले जाने पर वो ओ एच आयन हाइड्रोक्साइड आयन देंगे। तो सभी बेस में ओ एच आयन कॉमन होते हैं और सभी एसिड में हाइड्रोजन आयन कॉमन होते हैं। तो इस आधार पर हम देख सकते हैं कि अगर इसको लिखें कैसे, भाई लिखने के लिए आपके नोट सामने है, तो क्या है कि a common thing in all the acids and bases is that they produce hydrogen ions, ठीक है, और hydroxide ions OH। जब कंडीशन क्या है कि जब इनको पानी में घोला जाएगा तभी होगा, व्हेन डिसॉल्व इन वाटर, क्योंकि ड्राई कंडीशन में, सूखी कंडीशन में ये हाइड्रोजन आयन नहीं देंगे। हाइड्रोजन आयन या hydroxide ions देने के लिए पानी ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं कि भाई अगला जो हमारा पॉइंट है वो है कि thus acidic behaviour of an acid solution is due to presence of hydrogen ion, जो भी बताया, और बेसिक जो होगा वो किसकी वजह से, वो hydroxide ions की वजह से। ऐसे जैसे एग्जाम्पल दिया HCl का जो कि अभी किया था, और ऐसे ही बेस का ये एग्जाम्पल ये रहा आपके सामने। तो क्या चीज़ें Common दिखाई दे रही है, यहाँ पर हाइड्रोजन आयन और यहाँ पे hydroxide ions. तो ये चीज़ आपको Common यहाँ पर दिखाई देती है जो हमने अभी जाना। अब एक नोट आपके सामने है, क्या है कि hydrogen ion do not exist as hydrogen ion, यानी कि अगर हम लिखते हैं ना ऐसे कि पानी में घोला है, जैसे हमने कहा कि HCl है पानी में घोला तो हमने क्या मिला H प्लस सी एल ऐसे, तो एक्चुअल में ये H के नाम से या खाली H पॉजिटिव हम लिखते हैं, एक्चुअल में ये करेक्ट नहीं है। या तो आप इसको लिखकर कैसे H आयन और ब्रैकेट में लिखें AQ यानी एक्वस, तब सही है। या फिर हम बोल सकते हैं कि वाटर जो होता है पोलर मॉलिक्यूल, उसके साथ में हाइड्रोजन आयन मिलके क्या बनाता है, H three O. H three O बोले तो hydronium आयन, ये लिखा हो, ठीक है। तो एक्चुअल में वाटर में जब डिसोल्व करते हैं तो हाइड्रोजन आयन हम सिंपल नहीं लिखते, वो वाटर के साथ में मिलके hydronium आयन बना लेता है, ठीक है। तो ये चीज़ एग्जैक्ट है H3O यानी कि hydronium आयन सही है लिखना, ना कि खाली H प्लस। अगर आप H प्लस लिखते हो तो करेक्ट होगा, आपको ब्रैकेट में AQ एक्वस लिखना पड़ेगा, क्योंकि एसिडिक करेक्टर पानी में घोले जाने पर ही है, और पानी के लिए आप सॉल्यूशन के लिए क्या AQ यूज़ कर सकते हो। तो या तो आप क्या लिखो H प्लस AQ, या फिर आप क्या लिख सकते हो H3O, तब ये करेक्ट होगा। तो आगे से जब भी H आयन लिखो तो साथ में ब्रैकेट में AQ जरूर लिखना, ठीक है। अब आगे देखिए इसने जैसे ये लिखा है यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या है H प्लस है H2O, तो क्या लिखा है H3O आयन लिखा है इसमें, ठीक है। या फिर आप क्या लिख सकते हो कि हाइड्रोजन आयन को ब्रैकेट में करके AQ आप लिख सकते हो, ठीक है। ये था। अब आगे देखते हैं, एक क्वेश्चन है आपके सामने कि why do HCl HNO3 show acidic character in aqueous solution, क्योंकि भाई ये एसिड है, HCl भी एक एसिड है, HNO3 भी एक एसिड है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड। ऐसे ही बोल सकता हूँ कि सल्फ्यूरिक एसिड, एसिटिक एसिड, जितने भी एसिड हैं, ये जो है एसिडिक करेक्टर एक्वस सॉल्यूशन, या फिर मैं बोल सकता हूँ पानी में घोले जाने पर ये एसिडिक करेक्टर शो करते हैं। लेकिन जो, जो कंपाउंड है, जैसे अल्कोहल हुआ, ग्लूकोज हुआ, जैसे अल्कोहल आपको पता है, जैसे इथाइल अल्कोहल में लिखूँ तो C two H five O H, इसमें भी एच है, ठीक है। ग्लूकोज लिखे तो C six H twelve O six, इसमें भी एच है, लेकिन ये एसिडिक करेक्टर शो नहीं करते। यानी कह सकते हैं कि H C L H N O three में हाइड्रोजन है, वो एसिडिक करेक्टर शो करते हैं, लेकिन हाइड्रोजन वाले दूसरे जो कंपाउंड जैसे अल्कोहल हुआ, ग्लूकोज हुआ, ये पानी में घोलते हैं तब भी एसिडिक करेक्टर शो नहीं करते। तो सीधी सी बात है, एसिडिक करेक्टर किसकी वजह से था? हाइड्रोजन आयन की वजह से, या बोल सकते हैं hydronium ions की वजह से। तो यानी कि एसिडिक करेक्टर के लिए कंपाउंड से, सब्सटेंस से हाइड्रोजन आयन निकलना जरूरी है जब वो पानी में घोला जाए। तो सीधी सी बात आंसर क्या हुआ कि इसका मतलब हुआ एच सी एल और एच एन ओ थ्री तो पानी में घोले जाने पर क्या करते हैं, अपने जैसे एच सी एल है तो ये तो क्या करेगा, हाइड्रोजन और सी एल, तो ये तो हाइड्रोजन आयन दे देगा, लेकिन जो जैसे ग्लूकोज है C six H twelve O six, ये पानी में घोलते हैं तो ये कोई भी आयन, कोई भी आयन ये नहीं देगा। तो जब आयन ही नहीं देगा हाइड्रोजन आयन, तो इसका मतलब क्या है, ये एसिडिक करेक्टर भी शो नहीं करेगा। एसिडिक करेक्टर शो करने के लिए हाइड्रोजन आयन देना ज़रूरी है। तो इसका आंसर कैसे लिखोगे आप, ये रहा आपके सामने, ठीक है। तो ये इसको आप नोट कर सकते हो वीडियो को पॉज करके। आगे चलते हैं, तो वही आगे लिखा है acids do not show acidic behaviour in the absence of water. सीधी सी बात है कि जो, जो एसिड है, जो एसिड है वाटर के बिना, बिन, वाटर के बिना यानी कि विदाउट वाटर ये एसिडिक करेक्टर शो नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि भाई हमने अभी बोला, जैसे मान लीजिए एच सी एल है, अब ये ड्राई एच सी एल गैस मान लो इसको, अगर पानी नहीं है, जब पानी नहीं होगा तो ये क्या करेगा, ये एच सी एल आयन नहीं दे पाएगा। क्योंकि एक्चुअल में हमने क्या कहा था कि एच, एच आयन ना हो के एक्चुअल में क्या होता है, H three O hydronium ion, या फिर हम क्या लिख सकते हैं एच आयन और ए क्यू। तो एक्वस यानी सॉल्यूशन के लिए पानी की जरूरत तो पड़ेगी, तभी तो ये ए क्यू लिख पाओगे। या एच थ्री ओ बनाने के लिए भी क्या है, एच टू ओ चाहिएगा, यानी कि पानी जरूरी है, पानी जरूरी है एसिडिक करेक्टर शो करने के लिए। अगर आपने एच सी एल गैस ली है, ड्राई है, तो वो एसिडिक करेक्टर शो नहीं करेगी, क्योंकि भाई hydronium ions या बोले कि हाइड्रोजन आयन एक्वस में, तो उसको पानी की ज़रूरत होगी तभी तो वो शो करेगा। लेकिन जब पानी ही नहीं है तो कैसे वो hydronium ions बनाएगा, तो इसके लिए पानी की ज़रूरत तो पड़ेगी ही। इसलिए वो क्या करेगा, वो कोई भी एसिडिक करेक्टर अगर पानी नहीं है तो एसिड अब शो नहीं करेगा, ठीक है ना। वही वही वाली बात हुई कि नमक है तो नमक का टेस्ट तभी आएगा आपको जब मुंह में सलाइवा होती है, ठीक है, लिक्विड होता है, सूखा सूखा कुछ नहीं होगा।
ठीक है, तो सॉल्यूशन की फॉर्म में ही अपने एसिडिक करेक्टर देगा, आयन में डिसोसिएट तभी होगा। तो कह सकते हैं इसके लिए आप कि, कि acidic behaviour of acids is due to the presence of hydrogen ion, aqueous लिखा देखो इन देम। अब इसको the acids produce hydrogen ions only in the presence of water, आप इसको ऐसे लिख सकते हो। ठीक है, यहाँ से आप नोट कर सकते हो जो मैंने आपको बोला, तीन पॉइंट है इसके। ठीक है, अब यहाँ पे इसी के बेस पर एनसीईआरटी में क्वेश्चन दिया है ब्लूप्रिंट में कि why does a dry HCl gas not change the colour of the dry litmus paper. भाई वही सीधी सी वही बात आ गई कि एच सी एल गैस है जो कि ड्राई हुआ है। अब, अब इसमें भाई एच सी एल है तो पानी की जरूरत तो पड़ेगी, लेकिन इसने कहा कि ड्राई लिटमस पेपर जनरली आप क्या करते हो, अगर टेस्ट ट्यूब में आपने एच सी एल लिया हुआ है और इसमें अगर आप डिप करते हो लिटमस पेपर तो ये क्या करता है, ये रेड कलर में बदल जाता है लिटमस पेपर। लेकिन जब बोल रहा है कि एच सी एल गैस है और अब हम क्या किया भाई, पहले तो एक्वस फॉर्म में था, लिक्विड फॉर्म में था एसिड, लेकिन ये गैस है, गैस है तो हम सूखा लिटमस पेपर इसके पास में लेके जाएँगे तो कलर चेंज क्यों नहीं हुआ। सीधी सी बात है भाई, एसिडिक करेक्टर तब शो होगा जब हाइड्रोजन आयन होगा, और हाइड्रोजन आयन तब होगा जब वाटर होगा। जब वाटर ही नहीं है तो कहाँ से वो हाइड्रोजन आयन निकाल लेगा, और जब हाइड्रोजन आयन ही नहीं निकलेंगे तो लिटमस पेपर रेड कैसे होगा। ठीक है, तो इसके लिए एक एक्सपेरिमेंट भी दिया है जहाँ से कई तरह के क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, जैसे preparation of H C L gas के नाम से दिया है, तो ये इस तरह का डायग्राम एन सी ई आर टी में आपको दिखेगा। तो इसमें क्या किया हुआ है, देखो यहाँ पर ये जो, ये जो है ये एक टेस्ट ट्यूब बना रखी है, ठीक है, इसमें नीचे क्या है, यहाँ पर सोडियम क्लोराइड लिया, नमक ले लिया है, ठीक है, उसके अंदर ड्रॉप बाय ड्रॉप क्या किया है, ऊपर से हम क्या डाल रहे हैं, H two S O four sulphuric acid डाल रहे हैं कंसनट्रेटेड। जब ये डालते हैं तो यहाँ से फ्यूम्स निकलेगी। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसी का अगला स्टेप क्या है कि हमने यहाँ पे कॉर्क लगा दिया। कॉर्क में बीच में छेद होता है जिसमें से एक ट्यूब, एल शेप की ये ट्यूब है, यहाँ से हमने डाल दी। अब इस ट्यूब एक खोखली ट्यूब है, जब यहाँ पे जब ये एच सी एल डाला गया तो इससे क्या निकलेंगी, इससे फ्यूम्स निकलेंगी। फ्यूम्स किसकी निकलेंगी, एच सी एल गैस की निकलेगी। एच सी एल गैस की फ्यूम्स निकलेंगी, भाप से निकलेगी। वो यहाँ सब चीज़ तो बंद है, अब इस ट्यूब से होती हुई वो एच सी एल गैस ये ऐसे बाहर निकलेगी, ठीक है। उसके सामने आप यहाँ पे तो मॉइस्ट लिखा हुआ, आप क्या करो, पहले यहाँ पे ड्राई लिटमस पेपर लगाओ सूखे वाला, तो इसका कलर चेंज नहीं होगा, जू का तू रहेगा। लेकिन जब आप इसको लिटमस पेपर को गीला करके पानी में तब लगाते हो तो इसका कलर लाल हो जाता है। रीज़न आपको पता चल गया होगा क्यों, क्योंकि भीगा हुआ है तो वाटर इसके पास पहले से है, एच सी एल आया तो हाइड्रोजन आयन में टूट गया, इसलिए क्या होगा, ये क्या देगा, आ, कलर देगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जब मौसम थोड़ा सा नमी वाला हो, जैसे बरसात का मौसम होगा, तो उस टाइम पे हवा में थोड़ा मॉइस्चर होता है, तो मॉइस्चर होता है तो तब क्या करते हो आप, अगर ड्राई लिटमस पेपर आप इसके सामने लेके जाओगे तब भी कभी-कभी क्या होता है कि मॉइस्चर होने की वजह से एच सी एल गैस में अगर मॉइस्चर है तो वो क्या करेगा, वो रेड कर देता है उसको। इसलिए क्या करते हैं, डिलीवरी ट्यूब में एक सिस्टम, मतलब बीच में क्या करते हैं, ये नीचे लिख रखा गार्ड ट्यूब हम बांधते हैं, जिसके अंदर बीच क्या डाला हुआ होता है, कैल्शियम क्लोराइड। ध्यान रखिएगा कैल्शियम क्लोराइड इसमें डला हुआ होता है। तो एच सी एल गैस को पहले किससे पास करते हैं, इस कैल्शियम क्लोराइड की गार्ड ट्यूब से पास करते हैं। जब ये गैस यहाँ से निकलती है तो कैल्शियम क्लोराइड क्या करेगा, इस एच सी एल गैस का जो मॉइस्चर है उसको एब्जॉर्ब कर लेगा और ड्राई गैस निकलेगी यहाँ से। तब उसके पास में आप फिर से लिटमस पेपर लेके जाओ ड्राई, तो कुछ नहीं होगा, क्योंकि अब यहाँ से क्वेश्चन ये बनेगा कि गार्ड ट्यूब क्या काम क्या है और इसमें कौन सा केमिकल होता है, तो आप बोलो कैल्शियम क्लोराइड होता है जो कि एच सी एल गैस का मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है जब मौसम में हमारे क्या हो, थोड़ी मॉइस्चर हो, ठीक है, एटमॉस्फेयर में हमारे आसपास लैब में आसपास जो है मॉइस्चर होगा, नमी होगी, तब उसको नमी को एब्जॉर्ब करने के लिए किया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं कंसंट्रेटेड एंड डाइल्यूट acids. अब ये कंसंट्रेटेड, कंसंट्रेटेड का मतलब होता है गाढ़ा, ठीक है। कंसंट्रेटेड एसिड का मतलब होता है भाई जो गाढ़ा होता है, जैसे शहद की बात करो गाढ़ा हो गया, ठीक है। और डाइल्यूट का मतलब होता है, हिंदी शुद्ध हिंदी में बोलते हैं तनु, यानी कि आ, पतला बोल सकते हो सॉल्यूशन, ठीक है। तो कंसंट्रेटेड का मतलब क्या हुआ, जो गाढ़ा सॉल्यूशन है, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं कि H two S O four है, लैब में बिल्कुल कंसंट्रेट की फॉर्म में बोतल आती है उसकी बोतल, और उस बोतल के अंदर क्या है, हम उसमें थोड़ा सा लेते हैं एसिड और उसमें पानी मिला के पतला करके उसको यूज़ करते हैं, ठीक है। अब जो गाढ़ा जो का तो है, जैसे शहद की बात मैं करूँ तो वो क्या हो गया कंसंट्रेट, और उसमें पानी मिला के मैं पतला बना दूँ तो हो गया डाइल्यूट। तो ऐसे ही एसिड दो फॉर्म में मिलते हैं, मतलब कि आता है हमारा कंसंट्रेटेड, हम उसमें पानी डाल के डाइल्यूट उसको बना लेते हैं। अब डाइल्यूट बनाने के लिए कंडीशन क्या है कि जैसे मान लीजिए आपके पास टेस्ट ट्यूब है, अब टेस्ट ट्यूब में आप क्या करोगे, टेस्ट ट्यूब में आपने सबसे पहले क्या लेना है, पानी लेना है, ठीक है। जो भी आपके रिक्वायरमेंट है, जितनी जिस भी हिसाब से कितना परसेंटेज आप बनाना है, मैं जनरल बता रहा हूँ अभी। और यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको धीरे धीरे से वॉल को, टेस्ट ट्यूब की जो वॉल है उसको टच करते हुए आपको धीरे धीरे एसिड इसमें डालना है, धीरे धीरे डालना है। जैसे एक बार डाला, ठीक है, टेस्ट ट्यूब में थोड़ा सा आपने क्या किया, हल्का सा एसिड डाला और उसको पानी में जब गया तो आपको उसको हल्का से हल्का सा शेक करना है टेस्ट ट्यूब को, फिर दोबारा थोड़ा सा और डाला, फिर टेस्ट ट्यूब को हल्का शेक करना है, फिर हल्का डाला, फिर शेक करना है। इससे क्या होगा कि जब यहाँ पर देखो, जब यहाँ पे एसिड जब डालते हैं इसमें पानी में, तो ये एसिड पानी में डलता है तो ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, थोड़ा सा गर्म होगा, तो आप इसको घोलोगे थोड़ा सा क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा।
जो हीट है थोड़ी सी डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। और डालोगे फिर उसके बाद में थोड़ा सा फिर घुमाना है, ये चीज़ आपको करनी है। तो ध्यान क्या रखना है, आपको वाटर में, पानी में एसिड डालना है, ना कि एसिड में पानी। अब आप बोलोगे बात तो एक ही है, बात एक नहीं है। होता क्या है कि जब आप पानी है, जैसे इसमें आपने वाटर लिया हुआ है, अब आप इसमें एसिड डालते हो तो एसिड जब पानी से रिएक्ट करता है यहाँ पर कंसनट्रेटेड एसिड, तो ये गे-, आ, हीट निकलती है। अब वो जो हीट निकलेगी, बाकी का जो पानी है वो उसको क्या कर लेगा, उस बाकी हीट को अपने अंदर एब्जॉर्ब करेगा, जिससे कि एकदम से स्प्लैश, मतलब बाहर निकल के उछल के एकदम से एसिड बाहर नहीं आएगा, ठीक है। तो ये आराम से हो जाता है। तो लेकिन, लेकिन जब आप क्या करो, अगर आपने क्या लिया, आपने एसिड ले लिया इसके अंदर, मान लीजिए concentrated H two S O four ले लिया आपने, इसमें एसिड ले लिया और ऊपर से आप इसमें क्या डाल रहे हो, पानी डाल रहे हो, यहाँ से आप इसमें वाटर डाल रहे हो, तो वाटर ज-, जब रिएक्शन की, ठीक है, तो हीट निकली। अब बराबर में पूरा का पूरा एसिड है, पहले क्या था, सारे में पानी था तो एब्जॉर्ब कर लिया, सारे में एसिड है, एसिड है तो क्या होगा, बहुत ज़्यादा हीट जनरेट होगी। जब हीट जनरेट होगी तो जो पानी आपने डाला है वो भाप में कन्वर्ट हो जाएगा उस हीट की वजह से, वेपर बन जाएंगे उसके। जब वेपर बनेंगे तो वेपर भागेगा ऊपर को और साथ में लेके क्या आएगा, जो एसिड पड़ा है उसको भी बाहर लेके आएगा। और आप खड़े हुए हो तो आपके मुंह पे उछल के लग सकता है, आपके कपड़ों पे गिर सकता है और दिक्कत आ सकती है। इसलिए बोलते हैं कि डाइल्यूशन के लिए एसिड में पानी नहीं डालते, पानी में एसिड डालते हैं, ठीक है। तो इसके लिए आप अगर क्वेश्चन आए तो आप लिख कैसे सकते हो उसको, तो आपके सामने है, देखिए, ठीक है। इस तरह से आप इसका आंसर को नोट कर सकते हैं, ठीक है। अब ठीक है, आ, और आगे था डाइल्यूशन, ठीक है, ये आ गया। उसमें लिखा हुआ था कि कंसनट्रेटेड किसको बोलते हैं, डाइल्यूट किसको बोलते हैं। अब यहाँ पे लिखा है कि क्यों एसिड वगैरह, अ, पानी में एसिड डालते हैं, एसिड में पानी क्यों नहीं डालते, ठीक है जी। ये पूरा पूरा रीज़न लिखा हुआ है इसका, यहाँ से आप इसको नोट कर सकते हो किस तरीके से। स्प्लैश का मतलब बाहर आना। वीडियो को पोस्ट करके आप प्रॉपर अपने नोट्स बना सकते हो, बहुत अच्छे नोट्स आपको मिलेंगे, ठीक है। इससे क्वेश्चन आपका एक भी बाहर बोर्ड एग्जाम में नहीं जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन है आपके सामने, एनसीईआरटी ब्लूप्रिंट के क्वेश्चन है।
ठीक है।
पहला क्वेश्चन है कि how is the concentration of hydronium ions, hydronium ion मतलब एच थ्री ओ बोलो या फिर आप हाइड्रोजन आयन एक्वस कह सकते हो, affected when a solution of an acid is diluted. यानी कि एक सॉल्यूशन है एसिड का, मान लीजिए मेरे पास टेस्ट ट्यूब है और मैंने इसमें क्या लिया हुआ है, मैंने मान लीजिए इसमें एसिड लिया हुआ है, वो हाँ इसमें एसिड लिया हुआ है, ठीक है, एसिड है साथ में वाटर में मिक्स है।
ठीक, अब मान लीजिए मेरा ये टोटल सॉल्यूशन टेन एम एल है और इस टेन एम एल में मेरे पास में मान लीजिए टेन ही मेरे पास, दस ही मेरे पास हाइड्रोनियम आयन या हाइड्रोजन आयन है। अब इसमें मैं क्या करूँगा, इसमें मैंने क्या डाल दिया, वाटर डाल दिया। और जब वाटर डाल दिया तो मेरे पास में मान लीजिए मैंने टेन एम एल ही वाटर डाल दिया, तो ओवरऑल जो सॉल्यूशन हो गया वो कितना हो गया, बीस एम एल हो गया। ठीक है, दस पहले था, दस डाल दिया, अब बीस एम एल तो वाटर हो गया, ठीक है, ओवरऑल हो गया। और जो हाइड्रोनियम आयन थे वो कितने कितने रहे, वो दस के दस ही रहे। इसका मतलब पहले दस एम एल वाटर में दस हाइड्रोनियम आयन थे, अब बीस एम एल में दस हाइड्रोनियम आयन। इसका मतलब क्या हुआ, पर यूनिट जो है वॉल्यूम जो है हाइड्रोनियम आयन कम हो गए, यानी कि पहले दस में दस थे, अब बीस में दस है। इसका मतलब अमाउंट जो है हाइड्रोनियम आयन की आप बोलोगे कि पर यूनिट वॉल्यूम कम हो गई है। ऐसे ही दूसरा जो क्वेश्चन है उसमें क्या बोला है कि कंसंट्रेशन पे क्या इफेक्ट पड़ेगा हाइड्रोक्साइड आयन, यानी कि बेस वाला आ गया अभी ये, कि अगर हम एक्स्ट्रा में अलग से और बेस उसमें डाल देंगे। उसको भी एग्जाम्पल समझो, मान लीजिए मेरे पास सेम फिर से वही टेस्ट ट्यूब है और इसमें मेरे पास में क्या हो गया, मान लीजिए मैंने एसिड ले रखा है, एसिड ले रखा है, ओ सॉरी बेस ले रखा है, ठीक है, बेस होगा तो बेस में कौन से आयन होंगे, हाइड्रोक्साइड आयन होंगे। अब इसमें बोल रहा है कि और ज़्यादा बेस डाल रहे हो आप इसमें, मान लीजिए एन ए ओ एच डाल रहे हो इसमें आप, यानी कि आप बेस डाल रहे हो तो पानी में जाते ही ये ओ एच आयन और देगा। इसका मतलब क्या हुआ कि पहले जितने ओ एच थे अब आप और एक्स्ट्रा में और ओ एच ऐड कर रहे हो, इसका मतलब पर यूनिट वॉल्यूम क्या होगा, हाइड्रोक्साइड आयन की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी। ठीक है, इस तरीके से आप इसको कर सकते हो। ठीक है, तो ये थे आपके आ, ये वाला टॉपिक। आगे के टॉपिक में लाते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। इसमें इतना ही, थैंक यू.